भगवान विश्णु तथा गरूर के संबाद में गरूर पुरान पापी मनुश्यों की इस लोक तथा पर लोक में होने वाली दुर्गती का वर्णन दश गात्र के पिंडदान से यातना देह का निर्मा धर्म ही जिसका सुद्रिध मूल है वेद जिसका सकंध तना है पुरान रूपी शाखाओं से जो समरिध है यग्य जिसका पुष्प है और मोक्ष जिसका फल है से भगवान मधुसूदन रूपी पादप जैसे व्रिक्ष सब को आश्रे देता है वैसे ही भगवान भी अपने चरनारविंद में आश्रे देकर सब की रक्षा करते हैं इसी ये भगवान मधुसूदन को यहां पादप व्रिक्ष की उपमा दी गई है कल्प व्रिक्ष की जय हो देवक्षेत्र नैमिशारण्य में स्वर्ग लोग की प्राप्ती की कामना से शौनकादी रिशियों ने एक इस समय प्रात काल के हवनादी कृतियों का संपादन करके उन सभी मुनियों ने सतकार किये गए आसनासीन सूद जी महाराज से आदरपूरवक यह पूछा। रिशियों ने कहा है सूद जी महाराज आपने सुख देने वाले देवमार्ग का समय निरूपन किया है। इस समय हम लोग भयावह यम्मार्ग के विशय में सुनना चाहते हैं। आप सांसारिक दुखों को और उस क्लेश के विनाशक साधन को तथा इस लोग और परलोग के क्लेशों को यथावत वर्णन कर में समर्थ है। अत उसका वर्णन कीजिए। सूद जी बोले है मुनियों। आप लोग सुने। मैं अत्यंत दुर्गम यम्मार्ग के विशय में कहता हूँ जो पुन्यात्मा जनों के लिए सुखध और पापियों के लिए दूखध है। गरुर जी के पूछने पर भगवान विश्नों ने उनसे जैसा कुछ कहा था। मैं उसी प्रकार आप लोगों के संदेह की निवृत्ती के लिए कहूँगा। किसी समय वैकुंठ में सुखपूर्वक विराजमान परम गुरु श्रीहरी से विन्ता पुत्र गरुर जी ने विनैसे जुपकर पूछा। गरुर जी ने कहा हे दे आपने भक्ती मार्ग का अनेक प्रकार से मेरे समक्ष वर्णन किया है और भक्तों को प्राप्थ होने वाली उत्तम गती के विशय में भी कहा है। अब हम भयंकर यम मार्ग के विशय में सुनना चाहते हैं। हमने सुना है कि आपकी भक्ती से विमुख प्राणी वही नरक में जाते हैं। भगवान का नाम सुगुमता पूर्वक लिया जा सकता है। जहवा प्राणी के अपने वश में हैं, तो भी लोग नरक में जाते हैं, से अधम मनुश्यों को बारबार धिक्कार है। इसलिए हे भगवान, पापियों को जो गती प्राप्त होती है, तथा यम मार्ग में जैसे वे अनेक प्रकार के दुख्ध प्राप्त करते हैं, उसे आप मुझ से कहें। श्री भगवान बोले हे पक्षींद्र, सुनो मैं उस यम मार्ग के विशय में कहता हूँ, जिस मार्ग से पापी जन नरक की यात्रा करते हैं और जो सुनने वालों के लिए भी भयावा है, के ताक्षिर, जो प्राणी सदापाप परायन है, गया और धर्म से रहित हैं, जो शास्त्र और सक्संगती से विमुख है, जो अपने को स्वयं प्रतिष्थित मानते हैं, अहंकारी हैं, तथा धन और मान के मज से चूर हैं, आसुरी शक्ती को प्राप्थ हैं, तथा देवी संपत्ती से रहित हैं, जिनका चित अनेक विशयों में आसत होने से ध्रांत हैं, और कामनाओं के भोग में ही लगे हैं, सेव्यक्ति अपवित्र नरक में गिरते हैं। जो लोग ज्यानशील हैं, वे परम गती को प्राप्त होते हैं। पापी मनुष्य दूख पूर्वक यम यातना प्राप्त करते हैं। पापियों को इस लोग में जैसे दूख ख की प्राप्ती होती हैं और मृत्यू के पश्चात वे जैसी यम यातना को प्राप्त होते हैं। उसे सुनू। यथो पारजित पुन्य और पाप के फलों को पूर्व में भोग कर कर्म के संबंध से उसे कोई शारिरिक रोग हो जाता है। आधी मानसिक रोग और व्याधी शारिरिक रोग से युक्त तथा जीवन धारन करने की आशा से उतकंठित उस व्यक्ती की जानकारी के बिनाही सर्प की भाती बलवान काल उसके समीप आप पहुँचता है। उस मृत्यू की संप्राप्ती की स्थिती में भी उसे वैराग्य नहीं होता। उसने जिनका भरन कोशन किया था। उनहीं के द्वारा उसका भरन कोशन होता है। व्रिधावस्था के कारण बित्रित रूप वाला और मरना भिमुख वह व्यत्ती घर में अवमानना पूर्वक दी हुई वस्तूओं को कुत्ते की भाती खाता हुआ जीवन व्यतीत करता है। वह रोगी हो जाता है, उसे मंदागनी हो जाती है और उसका आहार तथा उसकी सभी चेश्टाएं कम हो जाती है। प्रान वायू के बाहर निकलते समय आखें उलट जाती हैं, नाडिया कफ से रुप जाती हैं, उसे खासी और श्वास लेने में प्रयत्न करना पड़ता है तथा कंट से घुर घुर से शब्द निकलने लगते हैं। चिंतामग्न स्वजनों से घिरा हुआ तथा सोया हुआ वह व्यक्ती कालपाश के वशी भूत होने के कारण बुलाने पर भी नहीं बोलता। इस प्रकार कुटुम के भरन पोशन में ही निरंतर लगा रहने वाला अजितेंद्रिय अव्यक्ती अंत में रोते बिलखते बंधुबांधवों के बीच उतकट वेदना से संग्याशून्य होकर मर जाता है। हे गरूर उस अंतिमक्षन में प्राणी को व्यापक दिव्यद्रिष्टी प्राप्थ हो जाती है। जिससे वह लोग पर लोग को एकत्र देखने लगता है। अत्चकित होकर वह कुछ भी नहीं कहना चाहता। यमदूतों के समीब आने पर भी सभी इंद्रिया विकल हो जाती हैं। चेतना जड़ी भूत हो जाती हैं और प्राण चलायमान हो जाते हैं। आतुरकाल में प्राण वायू के अपने स्थान से चल देने पर एक क्षण भी एक कल्प के समान प्रतीत होता है और सौ बिच्छूों के डंक मारने जैसी पीडा होती है। वैसी पीडा का उस समय उसे अनुभव होने लगता है। वह मरनासन व्यक्ति फेन उगलने लगता है और उसका मुख लार से भर जाता है। पापी जनों के प्राणवायू अधोधवार गुदामार से निकलते हैं। उस समय दोनों हाथों में पाश और दंड धारन किये नगन दातों को कट-कटाते हुए क्रोधपूर्ण नेत्रवाले यम के दो भयंकर दूद समीक में आते है उनके केश उपर की ओर उठे होते हैं। वे कौई के समान काले होते हैं और पेढ़े मुख वाले होते हैं तथा उनके नक आयुद की भाती होते हैं। उन्हें देखकर भयभीत रिदैवाला वह मरनासन प्राणी मलमूत्र का विसरजन करने लगता है। अपने पांच भौति शरीर से हाय हाय करते हुए निकलता हुआ तथा यमदूतों के द्वारा पकड़ा हुआ वह अंगुष्ठ मात्र प्रमाण का पुरुष अपने घर को देखता हुआ यमदूतों के द्वारा यातना देह से ढखकर के गले में बलपूर्वक पाशों से बांध कर सुदूर यम मार्ग यातना के लिए उसी प्रकार ले जाया जाता है जिस प्रकार राजपुरुष दंडने अपराधी को ले जाते हैं इस प्रकार ले जाये जाते हुए उस जीव को यम के दूत तरजना करके डराते हैं और नर्कों के तीवर भय का पुन-पुन वर्णन करते हैं सुनात यम्दूत कहते हैं रे दुष्ट शीघर चल तुम यमलोग जाओगे आज तुम्हें हम सब कुम्भी पाक आदी नर्कों में शीघर ही ले जाएंगे। और अपने पापों का स्मरण करता हुआ वह पीडित जीव यम्मार्ग में चलता है। भूक और प्यास से पीडित होकर सूर्य दावागनी एवं वायू के जोकों से संत्रिप्त होते हुए और यम्दूतों के द्वारा पीठ पर कोड़े से पीटे जाते हुए उस जीव को कर पापी जनों की भाती अंधकार पूर्ण यम्मलोक में ले जाया जाता है। दो अथवा तीन मुहूर्ट में वह मनुष्य वहां पहुंचाया जाता है और यम्दूत उसे घोर नरक यातनाओं को दिखाते हैं। मुहूर्ट मात्र में यम को और नार्किय यातनाओं के भा कविष्ठ होने की इच्छा रखता है। किन्तु यम्दूतों द्वारा पकड़कर पाश में बांध दिये जाने से भूख और प्यास से अत्यंत पीडित होकर रोता है। हे ताक्ष्य वह पात की प्राणी पुत्रों से दिये हुए पिंड तथा आतुरकाल में दिये हुए दान को प्राप्त करता है तो भी उस नास्तिक को त्रिप्ती नहीं होती। पुत्रादी के द्वारा पापियों के उद्देश से किये गए श्राध दान तथा जलांजली उनके पास ठहरती नहीं। अत्पिंड दान का भोग करने पर भी वेक्शुधा से व्याकुल होकर यम भोग किये कर्म फल का नाश नहीं होता और जब तक वह पापी जीव यातनाओं का भोग नहीं कर लेता तब तक उसे मनुष्य शरीर भी प्राप्त नहीं होता। ये पक्षी इसलिए पुत्र को चाहिए कि वह दस दिनों तक प्रतिदिन पिंड दान करे। ये पक्षिश्रि भाक से उस जीव को आहार प्राप्त होता है। नौ रात दिनों में पिंड को प्राप्त करके प्रेत का शरीर बन जाता है और दस्वे दिन उसमें बल की प्राप्ती होती है। एक खग मित व्यक्ति के देह के जल जाने पर पिंड के द्वारा पुन एक हाथ लंबा शरीर प् पहले दिन जो पिंड दिया जाता है उससे उसका सिर बनता है दूसरे दिन के पिंड से गरीवा गर्दन और सकंध कंधे तथा तीसरे पिंड से हृदय बनता है चोथे पिंड से प्रिष्ठभाद, पीठ, पाचवे से नाभी, छठे तथा साथवे पिंड से क्रमश, कटी, कमर और गुहियान उत्पन होते हैं आठवे पिंड से उरू, जांगें और नवे पिंड से जानू, घुटने तथा पेर बनते हैं इस प्रकार नौ पिंडों से देह को प्राप्त करके दस्वे पिंड से उसकीक शुधा और त्रिषा, भूख प्यास ये दोनों जागरत होती हैं इस पिंड़ज शरीर को प्राप्त करके भूख और प्यास से पीडिक जीव ग्यारहवे तथा बारहवे दो दिन भोजन करता है तेरहवे दिन यमदूतों के द्वारा बंदर की तरह बंधा हुआ वह प्राणी अकेला उस यम मार्ग में जाता है मार्ग में आये हुए इन 16 पुरों नगर को पार करके पात की व्यक्ति धर्मराज के भवन में जाता है एक सौमेपुर, दो सौरिपुर, तीन नगेंद्र भवन, चार गंधर्वपुर, पांच शैलागम, छे क्रॉचपुर, साथ क्रूरपुर, आठ विचित्र भवन, नौ बहवापदपुर, दस दुखधपुर, ज्यारह नानाकरंदपुर, बारह सुतप्त भवन, तेरह प्राज के दूतों के पाशों से बंधा हुआ पापी जीव रास्ते भर हाहाकार करता, रोता हुआ अपने घर को छोड़ करके यंपुरी को जाता है। इस प्रकार गरुर पुरान के अंतरगत सारोधार में पापियों के इस लोग तथा पर लोग के दुख खका नामक पहला अध्याय पूर्ण हुआ।